नमस्कार साथी, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel में। हिंदी साहित्य से फिर से हम आपके लिए 40 महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेकर आए हैं। 1760 प्रश्न अभी तक हो चुके हैं। जितनी भी हमारी वीडियो श्रृंखला आई है और भाग सैंतीसवा आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं और भाग छत्तीस तक जो हमारी वीडियो श्रृंखला आई है उस वीडियो तक हमारे 1760 प्रश्न कंप्लीट हो गए थे और उस वीडियो के समाप्त होते ही हम आज 1800 प्रश्न भी पूर्ण कर लेंगे साथियों। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और अपने जो अंक हैं कि हाँ कितने उत्तर आप सही करोगे ज़रूर वीडियो के अंत में आप हमें ज़रूर बताइएगा। तो चलिए पहला प्रश्न प्रस्तुत करते हैं आपके सामने। पहला प्रश्न है साथियों, महादेवी वर्मा का संस्मरण गिल्लू किस संकलन में है? अतीत के चलचित्र, पथ के साथी, मेरा परिवार या स्मृति की रेखाएं। यहाँ पर चंद्रबिंदु आना था रेखाएं में, एक के ऊपर शिरोरेखा पर, कोई बात नहीं। तो साथियों बताइए, गिल्लू जो उनका एक संस्मरण है, उन वास्तविक उनकी असली ज़िंदगी में घटी घटना। गिल्लू एक गिलहरी का नाम है जो चोटिल अवस्था में मिली थी महादेवी जी को, और फिर वो गिलहरी उन्हीं के साथ रही। उन्हीं उसी याद को लेकर महादेवी जी ने ये एक संस्मरण लिखा। तो यह बताना है कि किस में ये मिलता है, किस रचना में मिलता है ये संस्मरण उनका। तो बिल्कुल साथियों, C option is the right answer, मेरा परिवार। ये थोड़ा सा कठिन प्रश्न मैं जरूर बोलूँगा, लेकिन इतना भी कठिन नहीं है, ठीक है। गिल्लू जब भी आप संस्मरण या कहानी के रूप में आप उसे पढ़ें तो पता होना चाहिए। अभी है तो एक कहानी साथियों, कहानी नुमा संस्मरण हम कह सकते हैं, लेकिन कहानी काल्पनिक भी हो सकती है, असली ज़िंदगी से भी संबंधित हो सकती है। लेकिन यह भी याद रखिए कि अगर वो हमारी याद है तो उसको हम संस्मरण कहेंगे, ठीक है। आगे, क्योंकि उनकी वास्तविक ज़िंदगी से घटी हुई ये घटना है तो इसलिए ये संस्मरण। आगे साथियों, दूसरा प्रश्न है, भारतेंदु और द्विवेदी युग के बीच की कड़ी है। एक पुल कह सकते हैं, भारतेंदु और द्विवेदी युग के बीच की कड़ी कौन है? राधाचरण गोस्वामी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, बाल मुकुंद गुप्त, प्रताप नारायण मिश्र। शीघ्र बताइएगा।
कौन सा विकल्प? ये बिल्कुल साथियों C option is the right answer, Bal Mukund Gupt. आगे चलते हैं, तीसरा प्रश्न सामान्य प्रश्न है, ऐसा ही प्रश्न अक्सर MASTER CADRE में आ जाता है। कोई भी परीक्षा हो अटकते हैं, अगर सौ प्रश्न हैं तो दो प्रश्न तो ऐसे आएंगे जो जिसके ऊपर आपको हंसी आ जाएगी, भाई ये वही प्रश्न है। रामचरितमानस में कुल कितने कांड है? पाँच, सात, नौ, अठारह, सभी को मालूम है, देख लीजिए सभी उत्तर दे रहे हैं, बहुत सही साथी। सात, B option is the right answer, very good. आगे चलते हैं, चौथा प्रश्न है, कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त की नहीं है? यहाँ कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त जी की नहीं है? यशोधरा, विदेही वनवास, भारत भारती या साकेत? बताएं। बिल्कुल सही साथियों, B option is the right answer, Videhi Vanvas ये उनकी नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं हमारे पांचवें प्रश्न पर। यह प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लक्षण ग्रंथों की रचना की काल की प्रवृत्ति। ठीक है, लक्षण ग्रंथ, लक्षण ग्रंथ किस काल की विशेषता है? आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल। लक्षण ग्रंथ क्या होते हैं पहले, जिसमें काव्य के अंगों का विवेचन किया गया हो। काव्य के अंग जैसे रस, रीति, अलंकार, वक्रोक्ति, औचित्य, ठीक है, ये सब कुछ आ जाता है उसमें साथियों। तो जब काव्य के विषय के बारे में बात हो, उसकी विवेचना हो, तो वो लक्षण ग्रंथ हो गए। ठीक है साथियों, तो बिल्कुल हमें बताइए जहाँ पर कौन सी प्रवृत्ति है, किस काल में ये प्रवृत्ति मिलती है लक्षण ग्रंथों के बारे में? आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल। जी साथियों बिल्कुल सही साथियों, रीतिकाल। रीतिकाल में रीतिबद्ध कवियों ने बहुत बड़ी संख्या में हम देख सकते हैं कि लक्षण ग्रंथों की रचना की। आगे चलते साथियों छठे प्रश्न पर, रीतिकाल को रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध और रीतिमुक्त में किसने विभाजित किया था? ठीक है, जब बांटा, किसने बांटा था रीतिकाल को रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध, रीतिमुक्त? यह प्रश्न एक बार पहले मैंने पूछा था साथियों, तब सिर्फ एक या दो जनों का उत्तर सही हुआ था। ठीक है, तो अभी हमें बताइए, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो क्योंकि हमने पहले भी पूछ रखा है यह प्रश्न, इसलिए रिपीट किया ताकि आप हमारी प्रश्न श्रृंखला को याद रखते हैं। यानी रामचंद्र शुक्ल नागेंद्र सही उत्तर आ रहे हैं वैसे, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र या राम कुमार वर्मा? बिल्कुल सही साथियों, बहुत सही जा रहे हो, सभी सभी को उत्तर आने दीजिए।
जी साथियों, सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है साथियों ये। सभी ये मान लेते हैं कि हाँ रीतिबद्ध रीति से रीति मुक्त जी शुक्ल जी ने इसको विभाजित किया इस प्रकार से। नहीं साथियों, ये ऑप्शन आएगा जहाँ आपका सी ऑप्शन, ठीक है, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने ऐसा किया था पहली बार। ओके, ये आपने याद रखना है, ये प्रश्न अटकेगा कभी ना कभी, कभी ना कभी परीक्षा में, ठीक है साथियों, तो याद रखना है ये। तो हम आपकी नॉलेज पिछले भी चेक करते रहते हैं कि हमने जो प्रश्न पहले पूछे थे वो आप आपने वो नोट डाउन किया था, याद रखा था या नहीं रखा था, ठीक है जी। अगला प्रश्न साथियों, इनका सा अर्थ सौष्ठव, मतलब इनके जैसा अर्थ सौष्ठव नव नमो नवनमेश विरला काव्य में कवियों में ही मिलता है, ठीक है। कहने का तात्पर्य है कि इनके जैसा मतलब निम्नलिखित जो कवि हैं उनके बारे में शुक्ल बता रहे हैं कि अर्थ सौष्ठव और नवोन्मेष बिरला कवियों में ही मिलता है। शुक्ल जी का यह विचार किनके लिए था? केशवदास, चिंतामणि, देव या घनानंद? अर्थ सौष्ठव मतलब काव्य के जो अर्थ की सुंदरता और काव्यों में नया प्रभाव, नयापन जैसा था वो किसी और कवियों में नहीं था, ठीक है, और किसी कवि में नहीं था, विरला ही देखने को मिलता था। तो बताइए ये विशेषता किसके बारे में बताई उन्होंने, किस कवि के बारे में शुक्ल ने? जी साथियों, डी सी ऑप्शन इधर राइट आंसर, देव के बारे में कहा था उन्होंने, ठीक है। आगे आठवां प्रश्न है, किस कवि के दोहों को शुक्ल ने हिंदी साहित्य का रत्न कहा है? ठीक है, बताइए साथियों, किस कवि के दोहों को हिंदी साहित्य का रत्न कहा है शुक्ल ने? रामचंद्र शुक्ल की बात हो रही है। उन्होंने किसको कहा है हिंदी साहित्य का रत्न, किसके दोहों को? जी बिल्कुल साथियों, बिहारी दास के दोहों को हिंदी साहित्य का रत्न कहा गया है। अगला जो साथियों प्रश्न है नौवा, भाषा भूषण रचना है किसकी रचना है? जसवंत भू जसवंत सिंह, भूषण, मतीराम या बेनी परवीन? बताएं सर, आसान प्रश्न है। भाषा भूषण जी साथियों अलंकार संबंधित ग्रंथ है ये, और ये जसवंत भूषण, बिल्कुल सही साथियों, ये ऑप्शन इधर राइट आंसर। आगे है हमारे पास वलचनामा किसकी रचना है? वलचनामा शमशेर बहादुर सिंह, या चंद्रबिंदु आ गया है, टंकन में मिस्टेक काफ़ी हो जाती है कई बार, चलो कोई बात नहीं। शमशेर बहादुर सिंह, नागार्जुन, कमलेश्वर या नामवर सिंह, बताएं साथियों वलचनामा किसकी रचना है, बताएं। बिल्कुल सही साथियों, नागार्जुन की रचना है ये, ठीक है, याद रखना है आपने। आगे चलते हैं हमारे ग्यारहवें प्रश्न पर। रामचंद्र शुक्ल की सर्वप्रथम सैद्धांतिक आलोचना मानी जाती है। रामचंद्र शुक्ल की सर्वप्रथम सैद्धांतिक आलोचना बताइए, बताएं साथी इसमें से सैद्धांतिक आलोचना यानी कि सर्वप्रथम सैद्धांतिक आलोचना। काव्य में रहस्यवाद, चिंतामणि, जायसी ग्रंथावली या भ्रमर गीत सार। एक होती है साथी व्यवहारिक आलोचना, एक होती है सैद्धांतिक आलोचना। इसके बारे में मैं पता नहीं कितनी बार पहले बता चुका हूँ क्या होता है इसके अंतर, इसके बीच का अंतर। सैद्धांतिक आलोचना में और व्यवहारिक आलोचना में बहुत बड़ा अंतर होता है साथियों, थोड़ा सा बता देंगे आप, उत्तर बताइए। जी साथियों A option is the right answer, काव्य में रहस्यवाद, ठीक है, उनकी ये आलोचना सैद्धांतिक आलोचना में आएगी ये पुस्तक, ये लेख। और दूसरी बात करें तो ये समीक्षात्मक आलोचना, मतलब ये समीक्षा ग्रंथ नहीं मान सकते इसको, हम मनोवैज्ञानिक निबंध मानेंगे चिंतामणि में, ठीक है। हालांकि इसमें सैद्धांतिक आलोचना के भी बारे में भी मिलता है, लेकिन काव्य में रहस्यवाद ये उनकी सैद्धांतिक आलोचना मानी जाती है सर्वप्रथम। और अभी मैं बताता हूँ सैद्धांतिक आलोचना में क्या होता है। सैद्धांतिक आलोचना जैसे कि पुस्तक से ही साथियों पता चल रहा है कि इसमें रहस्यवाद काव्य के विषय के बारे में बात हुई है, ठीक है। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें तो अलंकार का कोई ग्रंथ है, जैसे भाषा भूषण भी प्रश्न आया था, ठीक है, अगर उसके बारे में कोई लिखे कि अलंकार है क्या, ठीक है, कैसे प्रयोग किए जाते हैं कविता में, वो सब चर्चा वो सैद्धांतिक आलोचना में आ गई, चाहे वो रस की है, चाहे अलंकार की है, चाहे रीति की है, वक्रोक्ति की है, कोई भी। ओके, इसके अतिरिक्त एक और बात कि हाँ, व्यवहारिक आलोचना क्या होता है। व्यवहारिक आलोचना साथ ही थोड़ा सा अंतर इसमें यह है कि व्यवहारिक आलोचना किसी पुस्तक की आलोचना होती है। समझ लीजिए जहाँ पर भ्रमर गीत सार है, ठीक है, जो जायसी ग्रंथावली है, जायसी का ग्रंथ पद्मावत है, तो उस पुस्तक से संबंधित आलोचना की जाती है कि इसमें भाषा कैसी रही। जैसे जैसी कि पद्मावत में अवधी भाषा है, उसमें अलंकारों का प्रयोग कैसा हुआ, मसनवी शैली में लिखा गया है, वो सभी चीज़ें साथियों इसमें जांच की जाती है, उसको परखा जाता है, लिखा जाता है कि हाँ इसमें ये प्रयोग हुआ है, इस तरह का नहीं होना चाहिए था, इस तरह का होना चाहिए था, ये ज़्यादा हो गया है, ठीक है ना। सभी अलंकारों के विषय में जानकारी, तो जैसे व्यवहारिक आलोचना होगी जब किसी पुस्तक के बारे में बताया जाए कि हाँ ये इसमें ये चीज़ है, ठीक है। लेकिन जब किसी काव्य के अंग के बारे में बताया जा रहा हो तो वो सैद्धांतिक आलोचना हो जाती है, ठीक है साथियों, विधा के बारे में। लेकिन पुस्तक की आलोचना मतलब व्यवहारिक आलोचना। आगे साथियों बारहवां प्रश्न है, टाइम इसके ऊपर वेस्ट नहीं करेंगे, ये एक परीक्षा में भी आ चुका है प्रश्न। सुहाग के नूपुर के रचयिता बताना है, नि-, निराला, मोहन राकेश, अमृतलाल नागर, प्रेमचंद। साथियों बताइए। जी बिल्कुल सही साथियों, इसी ऑप्शन is right answer, सुहाग के नूपुर जो है अमृतलाल नागर की रचना है, ये एक उपन्यास है उनका। आगे चलते हैं साथियों, तेरहवां प्रश्न है, आधुनिक काल में गद्य को, गद्य का आविर्भाव सबसे प्रधान घटना है, यह कथन किसने दिया है? क्या कहा गया है कि आधुनिक काल में जो गद्य विधा है, ठीक है, उसका आविर्भाव, उसका जन्म होना ही, उसका उदय होना ही सबसे प्रधान घटना है। किसने ये कथन दिया? महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, रामविलास शर्मा या नंदलाल वाजपेयी। तेरहवां प्रश्न है, बिल्कुल सही साथियों, B option is right answer. गद्य को, गद्य का आविर्भाव सबसे प्रधान घटना माना है इन्होंने। आगे चलते साथ चौदहवें प्रश्न पर ये पंक्ति हैं, देखिए किस भक्तिकालीन कवि की है, संत काव्य के किस कवि के साथी बताइए। मसीह कागज छुओ नहीं, कलम गई नहीं हाथ, प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता बताने हैं आपने। दादू दयाल, कबीरदास, रैदास, सुंदरदास। जी साथियों, जी बिल्कुल सही साथियों, B option is right answer. Kabirdas ji की पंक्ति है, चौदह प्रश्न का बी ऑप्शन आएगा। और इस पंक्ति में अपने आप को उन्होंने अनपढ़ दिखाया है, बताया है कि मैंने कभी ज़िंदगी में कागज़ को नहीं छुआ और ना ही मेरे हाथ में कभी कलम गई है। आगे पंद्रहवा प्रश्न है साथियों, अपभ्रंश में कृष्ण काव्य के प्रणेता, मतलब कृष्ण काव्य किसने लिखा अपभ्रंश भाषा में? पुष्प पुष्पदंत, शालिभद्र सूरी, स्वयंभू या हरिभद्र सूरी, बताएं।
बिल्कुल साथियों, ए ऑप्शन इधर राइट आंसर साथियों, शाबाश। आगे चलते हैं हमारे सोलहवें प्रश्न पर। इनमें से कौन वैष्णव भक्ति का आचार्य नहीं है? इनमें से कौन वैष्णव भक्ति का आचार्य नहीं है? बताएं। बल्लभाचार्य, मध्वाचार्य, शंकराचार्य, रामानुजाचार्य। बताएं साथियों। ये बिल्कुल साथियों शंकराचार्य नहीं है, जो शैव मत से थे, ठीक है, शैव भक्ति से। आगे साथियों सत्रहवां प्रश्न है, हिमालय के आंगन में उसे प्रथम किरणों के, फिर से पढ़ता हूँ, हिमालय हिमालय के आंगन में उसे प्रथम किरणों का दे उपहार, उषा ने हंस अभिवादन किया और पहनाया हीरे का हार। बताइए यह पंक्तियाँ किसकी हैं? रामधारी सिंह दिनकर, माखनलाल चतुर्वेदी, जयशंकर प्रसाद या मैथिली शरणगुप्त? जी साथियों बताइए कौन सा विकल्प होगा सही, बताएं। जी बिल्कुल सही साथियों, जो सही उत्तर है वो यहाँ पर आएगा जयशंकर प्रसाद। और कविता का नाम है हिमालय के आंगन में, ये उनकी कविता का नाम। आगे साथियों जो प्रश्न है अठारहवां, उसका देखिए, बाल चित्रण में कौन सा कवि श्रेष्ठ है? मतलब जिसने अपनी कविताओं में या काव्य में बाल चित्रण किया है, मतलब वात्सल्य रस को बहुत ज़्यादा प्रयोग किया है। जी बताएं। ए ऑप्शन है रसखान, बी ऑप्शन है मीराबाई, सी ऑप्शन है सूरदास, डी ऑप्शन है कबीरदास। साथियों कौन है वो बताएं। बिल्कुल सही साथियों, तो जो उत्तर आएगा वो आएगा सूरदास, ठीक है। आगे है हमारे पास उन्नीसवां प्रश्न है, लेखाकार परीक्षा उत्तर प्रदेश की, वहाँ जो प्रश्न आ चुका है। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अदमाई। प्रस्तुत पंक्ति किसकी है? रसखान, तुलसी, बिहारी या मीरा? बताएं साथियों क्या होगा सही उत्तर उन्नीसवें का? जी जी साथियों बिल्कुल सही, बी ऑप्शन इधर राइट आंसर तुलसीदास की पंक्ति है। आगे चलते हैं हमारे बीसवें प्रश्न पर। रामधारी सिंह दिनकर को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ, यह भी किसी परीक्षा में आ चुका है प्रश्न। तो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ था? रश्मिरथी पर, परशुराम की प्रतीक्षा पर, कुरुक्षेत्र पर या उर्वशी पर? बताएं साथियों कौन सा विकल्प सही होगा यहाँ। रामधारी सिंह दिनकर को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर मिला?
बिल्कुल साथियों, बीसवा इसका जो उत्तर आएगा वो आएगा Urvashi, D option, very good. आगे चलते हैं इक्कीसवें प्रश्न पर। प्रश्न इस तरह से है, अधिकार का सुख कितना मादक किंतु सारहीन है, पंक्ति प्रसाद के किस नाटक से हैं? अधिकार का सुख कितना मादक किंतु सारहीन है, ध्रुव स्वामिनी, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त या स्कंदगुप्त। बताएं साथियों कौन सा विकल्प यहाँ सही होने वाला है? जी हाँ बताएं। A option is the right answer साथियों, बिल्कुल ध्रुव स्वामिनी रचना या नाटक में से ये पंक्ति है साथियों, बहुत प्रसिद्ध, काफ़ी बार NTA UGC NET की परीक्षा में आ चुकी है। अगला प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह भी प्रश्न है, प्रकृति प्रकृति के सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? जयशंकर प्रसाद, मित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा या निराला जी। साथ में अपना काउंटिंग जरूर करते रहिए, कितने सही आ रहे हैं कितने नहीं। जी साथियों बिल्कुल सही, प्रकृति के सुकुमार कवि, बिल्कुल साथियों बिल्कुल ये हैं सुमित्रानंदन पंत जी। आगे चलते हैं हमारे तेईसवें प्रश्न पर, कवि सम्राट किसे कहा जाता है? यह बताना है आपने, कवि सम्राट किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन साथ में दिया गया है, जैसे A option Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh, B option महा मैथिली शरण गुप्त, सी है सूर्यकांत त्रिपाठी त्रिपाठी निराला या डी है जयशंकर प्रसाद। बताइए साथी कौन सा विकल्प आपको सही लग रहा है? कवि सम्राट किसे कहा जाता है? बताएं, कवि सम्राट किसे कहा जाता है? बताइए साथियों। ये बिल्कुल सही साथियों, कवि सम्राट तेईसवें प्रश्न का जो उत्तर आएगा वो आएगा अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी। ठीक है, इनको कवि सम्राट कहा जाता है। ठीक है, आगे चौबीसवां प्रश्न है, UGC NET में आ चुका है ये प्रश्न, लेकिन MASTER CADRE के लिए भी यह प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कहूँगा। मनोविश्लेषणात्मक शैली के उपन्यासकार, मनोविश्लेषणात्मक शैली के उपन्यासकार कौन हैं? प्रेमचंद, रंगे राघव, इलाचंद्र जोशी या वृंदावन लाल वर्मा। हाल ही में जो MASTER CADRE हुआ 2020 दिसंबर, उसमें ये पूछा गया था कि ऐतिहासिक उपन्यासकार लिखने वाले कौन थे? जब ऐतिहासिक उपन्यास लिखने वाले उपन्यासकार कौन थे? ठीक है, ऐतिहासिक उपन्यास लिखने वाले उपन्यासकार कौन थे, ऐसा प्रश्न आया था, उसका उत्तर था वृंदावन लाल वर्मा। तो पहले तीन ऑप्शनों में से बताइए। बिल्कुल सही साथियों, C option is the right answer. ठीक है, और ईला चंद्र जोशी, जिनेंद्र कुमार अज्ञेय, जो मनोविश्लेषणात्मक उपन्यास लिखे इन्होंने, जितनी भी रचनाएं हुई इनकी। ठीक है साथियों, C option is the right answer. शाबाश, आगे चलते हैं। ये देखिए साथी, जो प्रश्न है पच्चीसवां, छोटी ए और बड़ी ए वर्ण क्या कहलाते हैं? कंठ, तालव्य, नासकीय, मूर्धन्य या ओष्ठ्य, मतलब उच्चारण स्थान। जी साथियों, बिल्कुल साथियों, बिल्कुल सही, कंठ तालव्य, A option is the right answer. आगे चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन करें। पढ़ेंगे नहीं अभी, आप देखकर ही बताइए कि शुद्ध वर्तनी कौन सी है, शुद्ध शब्द कौन सा है, बताएं। लेकिन साथ ही थोड़ा सा टंकन में यहाँ भी मिस्टेक है, तो आप इसको स को र ही समझिए। ठीक है, ये नीचे भी जो है अभी बताइए कौन सा सही लग रहा है। ठीक है, सब र ही है अंत में, यहाँ पर स लिख दिए, यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक है, बताइए। बिल्कुल साथियों ए आएगा। ठीक है, तहसीलदार, ओके, स नहीं आएगा, र आएगा, बाकी बिल्कुल सही है। बाकी जितनी बर्तनी थी वो गलत थी, ए ऑप्शन बिल्कुल सही आएगा। आगे साथियों हमारा प्रश्न है, समानांतर समांतर कहानी के प्रवर्तक कौन है? समांतर कहानी के प्रवर्तक, बहुत बार प्रश्न आया है। हिमांशु जोशी, मोहन राकेश, कमलेश्वर या ममनाथ गुप्त, बताएं जल्दी। बिल्कुल सही साथी, C option is right answer, Kamleshwar. अट्ठाईसवां प्रश्न है, हिंदी में समस्या नाटकों के जन्मदाता किसे माना जाता है? उपेंद्र नाथ अशक, लक्ष्मी नारायण मिश्र, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना या मोहन राकेश। समस्या नाटकों के जन्मदाता, समस्या नाटक के जन्मदाता।
जी बिल्कुल साथियों, लक्ष्मी नारायण मिश्र को माना जाता है। लक्ष्मी नारायण लाल वो अलग है, मिश्र अलग है, ठीक है, याद रखना। आगे है उनतीसवां प्रश्न है, कबीरा खड़ा बाजार में और हानुस नाटक के रचयिता बताने आपने कौन है? मुद्रा राक्षस, भीष्म साहनी, शत्रुमुर्ग या कल्पना कल्प कल्पांतर। दो नाम तो आपने नए सुने होंगे, अंतिम दो विकल्प बताएं। बिल्कुल साथियों, भीष्म साहनी के नाटक हैं। आगे चलते हैं, हमारे पास अगला प्रश्न है तीसवा, मोहन राकेश के किस नाटक में मध्य वर्ग की पारिवारिक समस्या को दर्शाया गया है? मोहन राकेश के किस नाटक में मध्य वर्ग की पारिवारिक समस्या को दर्शाया गया है? आधे अधूरे, आषा आषाढ़ का एक दिन, पैरों तले की जमीन या लहरों का राजहंस। बताएं साथियों, मध्य वर्ग की पारिवारिक समस्या। बिल्कुल साथियों, आधे अधूरे, ठीक है। अगला है साथियों इकतीसवां प्रश्न है, छायावाद की प्रमुख विशेषता बतानी है आपने। यथातथ्य निरूपण, बी संवाद कौशल, सी पलायनवादी प्रवृत्ति या डी प्रकृति का मानवीकरण। आपको तो मालूम ही है, भारतेंदु की विशेषताएं पूछ ली गई थी लास्ट टाइम। लेक्चरर कैडर में, लेक्चरर कैडर हिंदी में द्विवेदी युग की विशेषता पूछ ली गई थी, इतिवृत्तात्मक, और छायावाद की विशेषता, चाहे प्रगतिवाद की विशेषता हो, प्रयोगवाद की विशेषता, हम प्रश्न लाते रहते हैं साथियों। आपकी तैयारी फैंटास्टिक चल रही है, आप टेंशन मत लीजिए इसका। बिल्कुल D option is right answer, प्रकृति का मानवीकरण। आगे साथियों, किन रचनाओं को क्रमशः छायावाद की प्रथम प्रयोगशाला, ये कल भी प्रश्न आया था, और हिंदी का मेघदूत कहा जाता है। कल नहीं, उससे पहले जो हम वीडियो श्रृंखला लाए थे उसमें छायावाद की प्रथम प्रयोगशाला हमने पूछा था, लेकिन हिंदी का मेघदूत पहली बार पूछ रहे, तो बताइए किस रचना को छायावाद की प्रथम प्रयोगशाला और हिंदी का मेघदूत कहा जाता है? मतलब दो रचनाएं दी गई हैं, झरना और चित्राधार, आंसू झरना, झरना आंसू या झरना प्रेम पथिक। आपको तो मतलब पता ही है साथियों कि छायावाद की प्रथम प्रयोगशाला झरना को कहा जाता है। झरना कृति जयशंकर प्रसाद की, सभी जयशंकर प्रसाद की यहाँ। लेकिन यह बताइए कि हिंदी का मेघदूत किसे कहा जाता है?
झरना शब्द, झरना जो काव्य है वो सभी विकल्पों में है, तो ध्यान से उत्तर दीजिए। बिल्कुल हिंदी का मेघदूत आंसू, ठीक है, तो इसलिए सी ऑप्शन आएगा। शाहबाद का प्रथम प्रयोगशाला झरना और हिंदी का मेघदूत आंसू। तैंतीसवां प्रश्न है साथियों, ध्यान से देखिए। स्नेह निर्झर बह गया रेत सा तन तन रह गया है। स्नेह निर्झर बह गया है रेत सा तन रह गया है, किसकी पंक्ति है? पंत निराला, महादेवी वर्मा या बालकृष्ण शर्मा? नवीन बताएं साथियों, बताएं। ये साथियों B option is right answer, शाबाश, निराला जी की पंक्ति है। आगे चलते हैं हमारे चौंतीसवें प्रश्न पर। हिंदी का वायरन, हिंदी का वायरन, वायरन एक साथियों पाश्चात्य लेखक हैं, कवि हैं, तो वायरन की संज्ञा किसे दी जाती है, किस कवि को हिंदी का वायरन कहा जाता है? हरिवंश राय बच्चन, भगवती शरण भगवती चरण भगवती शरण वर्मा, रामेश्वर शुक्ल अंचल या विद्यापति कोकिल। बिल्कुल सही साथियों, प्रश्न पूरा हुआ नहीं, आपने उत्तर दे दिया, very good. A option is right answer, Harivansh Rai Bachchan. आगे चलते हैं, पैंतीसवां प्रश्न है, भाषा का जादूगर किसको कहा जाता है? प्रेमचंद, शिवपूजन सहाय, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, सदगुरु सदगुरु शरण सदगुरु शरण आना था यहाँ पर, सदगुरु शरण अवस्थी, ठीक है, बताएं भाषा का जादूगर। ये तो प्रश्न मेरे ख्याल से हुआ है रिपीट ये। जी साथियों बिल्कुल सही, B option is right answer, Shiv Pujan Sahay. आगे चलते हैं साथियों छत्तीसवें प्रश्न पर। महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्यों का वृत्तांत इस ग्रंथ में है, किस ग्रंथ में है? महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्यों का वृत्तांत किसमें मिलता है? दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, भक्ति भक्तमाल, चौरासी वैष्णव की वार्ता या वचनामृत? बताएं साथियों। जी साथियों बताएं, किसमें, किस पुस्तक में वल्लभाचार्य के शिष्यों का वृत्तांत है? बिल्कुल बी ऑप्शन इधर राइट आंसर साथियों, भक्तमाल, ठीक है। आगे चलते हैं, सैंतीसवां प्रश्न है, काशी में हम प्रकट भय रा, रामानंद चिताए। यहाँ सामानंद लिख दिया, बहुत मिस्टेक होती है साथी कई बार टंकन में, कोई बात नहीं। काशी में हम प्रकट भय रामानंद चिताए, पंक्ति बहुत पढ़ी होगी आपने, जब भी आप संत काव्य पढ़ते हैं तो इस प्रकार की पंक्तियाँ उदाहरण के रूप में आपके सामने प्रस्तुत हो जाती हैं। जी हाँ, ये कबीर की पंक्ति है, ठीक है। कबीर ने स्वयं के लिए कहा है, अपने गुरु रामानंद के बारे में कहा है। आगे साथियों, मतवाला के संपादक कौन थे? मतवाला पत्रिका के, मतवाला पत्रिका हिंदी साहित्य के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण पत्रिका है, क्योंकि बड़े नाम जुड़े हैं इस पत्रिका से संपादक कर्ता के रूप में। बताएं, मतवाला के संपादक कौन थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र, शिवपूजन सहाय, निराला, या डी ऑप्शन बी और सी दोनों सही है। जी साथियों, डी डी ऑप्शन बिल्कुल सही, शिवपूजन सहाय और निराला दोनों ही संपादक थे। आगे चलते हैं उनचालीसवें प्रश्न पर। अष्टछाप के कवियों में प्रथम नियुक्त कीर्तनकार कवि कौन थे? उनचालीसवां प्रश्न, सेकंड लास्ट प्रश्न ऑफ this video. अष्टछाप के कवियों में प्रथम नियुक्त कीर्तनकार कवि। जब भी आप अष्टछाप के कवियों के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं तो यह प्रश्न भी सबसे ऊपर खड़ा हो जाता है आकर। बहुत सही, बिल्कुल साथियों, Kumbhan Das, D option is right answer. आगे हमारे पास है अभी चालीसवां प्रश्न साथियों, जी हाँ, अंतिम प्रश्न, देखिए सही है तनिक, बिल्कुल सही। बसो मेरे नैनन में नंदलाल किसकी पंक्ति है? सूरदास, नंददास, मीराबाई या कृष्णदास? बताएं साथियों। बिल्कुल साथियों, यह मीराबाई की पंक्तियां हैं। C option is right answer. इस प्रकार से हमारे चालीस प्रश्न समाप्त हुए और हमें बताइए अभी कितने अंक आपके सही हुए, कितने प्रश्न आपके आज सही हुए और कितने अंक आपके बने आज चालीस में से। और कल पच्चीस है, पच्चीस अगस्त, और फिर से कल मोती महल का घेराव किया जाएगा पटियाला में। और आपने यदि आपको फुर्सत हो और मतलब आप जा सकें तो ज़रूर जाएं। और बहुत सारे साथी होशियारपुर से भी जा रहे हैं, ठीक है। साथी चढ़े हुए हैं मनीष फाजिलका जी टैंकी पर, अभी कुछ तो करना ही पड़ना था, तो इसलिए संघर्ष जो है छिड़ चुका है साथियों, और खूब भाग लें इन घेराव में, इस तरह के जो भी आंदोलन होते हैं साथियों, क्योंकि आपके हितों के लिए ये लड़े जा रहे हैं, ठीक है। वैसे तो सिंगला साहब ने कह दिया कि पंद्रह से पहले आ आ जाएंगे आ जाएंगे, लेकिन यदि आई ही वही पोस्टें पचास साठ सौ दो सौ, फिर कोई फ़ायदा थोड़ी है, ठीक है। आनी तो है पोस्टें साथियों, लेकिन अभी सरकार भी डरी हुई कि हाँ अगर कम निकाल दी तो कहीं पलड़ा हमारे ऊपर ही ना भारी पड़ जाए, तो इसलिए थोड़ा वेट वो करवा रहे हैं, लेकिन कभी भी जारी हो सकता है सर्कुलर, ठीक है।
मीटिंग के बारे में अभी पता नहीं है कि कब अगला टाइम देंगे। और कृष्ण कुमार ने कहा भी था हम अगली वीडियो अगली मीटिंग में हम आ, कोई जानकारी देने वाले हैं। अगली मीटिंग में वो जानकारी देंगे कि कितनी संख्या खाली है, खासकर हिंदी पंजाबी में। एसएसटी का एसएसटी का तो वो ना ही कर रहे हैं कि हाँ हमारे पास पोस्ट ही नहीं है एसएसटी की, अभी क्यों ना हो, क्योंकि इंग्लिश का इन्होंने पच्चीस सौ कैडर भर्ती कर लिया है, तो इंग्लिश का तो नाम मात्र ही आ, कहेंगे कि हाँ एसएसटी का नाम मात्र ही निकलेगा, क्योंकि इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया उन्होंने। वही बेचारे एसएसटी पढ़ाएंगे, क्योंकि कॉम्बिनेशन तो उनको लगभग एसएसटी ही होता है बीएड में, इंग्लिश वालों का भी। बिल्कुल साथियों, बहुत सही स्कोर आपने बताया। इस प्रकार से तैयारी करते रहें और संघर्ष भी करना है। ठीक है साथियों, धन्यवाद।